मोती, ये चंद्रमा कितनी शान्ति देता है नौ? और देखो तु, आज कितना सुन्दर भी लग रहा है चंद्रमा तो पहले भी, आज की बाती सुन्दर था और शान्ति देता था कुछ पदलाव तो आया है, वो भी आप में आज आप कुछ भिन लग रहे हैं जोदा, क्या बात है, बहुत प्रसंद भी है, चुप कर, कुछ ज्यादे ही बोलने लग गई ही तू आज कर, शेहनशा जलाल-दिन मुहम्मद अश्रीफ ला रहे हैं, प्रणाम शेहनशा, अम बस यहाँ आपको यह बताने आये हैं, जोदा कि कुछ ही वक्त बात निकलने वाले हैं, और हमें उम्मीद है कि आप जो हूँ, आपको बताएंगे, शायद उससे सुनकर आपको बहुत खुशी मिलेगे, कि हम यह सफ़र बताओ शेहनशा नहीं, बलकि काम आपमी करेंगे, यह देखिए, इसाम आपमी के लिए पास को पह जारी के वज़ा किया है, वो, अम्मीचान ने कहा था रहा कि सारी बेगमें जाएंगी, तो अच्छा लगेगा, बस इसलिए, अम्मीचान ने ज़रूर ऐसा गा था जोदा बेगम, लेकिन अब रुक्या बेगम, उसलीमा बेगम हमेरे साथ नहीं जा रही, और इसकी जाता है कि हम आपकी सेहत के साथ कोई खिलवार करें, शेहनशा हम कोई ध्रमन के लिए नहीं जा रहे है, आज शिरवाद लेने जा रहे है, और पर जब स्वयम इश्वा ने बुलावा बेगजाए, हमारी सुरक्ष्णा का दायत हो तो नहीं का हुआ, हमारी बात माने है जो इसलिए हमारे साथ और कोई भी नहीं जा रहे है, कोई नहीं जा रहे है, ऐसे में तो हमारा जान और भी हावश्यक है, आपका ध्यान रखने के लिए कोई तो होना चाहिए अरे, आप दोनो आदाम अमी जान प्रणाम अमी जान जीतते रहो, लगता है हम गलत वक्त पर आगए नहीं अमी जान, आप बिल्कुत सही समय पर आईए अगर जोधा बेगम जाने के लिए तयार है जलाल तो आपको उन्हें ले जाना ही होगा और याद रहे, उनकी हिफाज़त और खयाल रखना आपकी जिम्मेदारी है आप में जान, लेकिन हम यह कहना चाहेंगे कि हम यह सफर एक आम आत्मी की तरह कर रहे हैं और हमें और वो काम करना होगा जो एक आम आत्मी करता है तो सोचली से जोधा बेगम, क्या आप इस हालत में वो सब कर पाएंगे? नहीं संदे, तो चलो, इसे एक मुकाबले की तौर पर लेते हैं कि कौन अपनी जिम्मेदारी पहतर निभाता है? मैं जान हमें ऐसा क्यों लग रहा है कि आप दुनों साथ वो एक दुस्से से मिल गई हैं और हमें अकिला देखकर आप तुनों ने हमें खेलिया है तो इस वक्त हमाई ले मनासिब यही होगा कि हम यहांसे निकल जाए आदा पुच्छा, आदा जो दावे आई जो दावे कम इन आखा में तुम जब से हो गई गुम सारा जहां तेरा चहरा प्रीत का ये रंग अब तेरे संग और भी हो गया गहरा दिन आखा में तुम जब से हो गया सारा जहां तेरा चहरा प्रीत का ये रंग इन देरे संग और भी हो गया बिष्ट है वो एहसास बिष्ट है वो जजबार बदल दे ये तुम्या बदल दे ये हाला नाव रुको माजी क्या बात है शेंशा आपने नाव क्यों रुकवा दी खुश नहीं जोता वेगम बस एक एक बात आयाद आगए अब जब आपने पूश ही लिया है तो हम आपको बताते थे उस दिन हम पर उस तरफ से तीर चल रहे थे और कमार की बात है एक नहीं कई सारे तीर एक साथ चल रहे थे तीर इस तरह चलाए जा रहे थे जिसे मानो हम पर वार हुआ हो और हर तीर हमारे पास से गुजरा था जोदा बेकम हमारा मानना है कि कि अगर दुश्मन वार करता है तो आपकी जान लेने के लिए लेकिन उस दिन हम पर वार के गए हमारी जान बचाने के लिए मगर अफसुस इस बात का है कि हम तीर शराने वाले को शुक्रिया नहीं कह पाए वना क्या बता शायद बेनजीर हमारी जान ले चुकी होती विसे जोदा बेकम उजदनाब के तीरों ने बेनजीर कच्छुआ क्यों नहीं जैसा कि हम जानते हैं आप तीर चुलाने में बहुत माईर हैं एक साथ कई सारे तीर निशाने पर लगा देती हैं तो उस दिन आप चुक कैसे कहीं वैसे कमाल की बात है न जोदा बेकम कि आपका निशाना लगा भी नहीं और आपने अपना काम भी साथ लिया बहुत कमाल का होना है रही लेकर हम फिर भी कहेंगे कि उस दिन आपको बेनजीर को अपना निशाना बना लेना चाहिए था बनाच आप पर जहर पीनी की नौबत नहीं आती तो बताई आपने अपने बेनजीर को अपना निशाना क्यों नहीं बनाया क्योंकि उस दिन हमारा लक्ष बेनजीर को मारना नहीं था आपकी जान बचानी थी और फिर हम ये कैसे साबित करते कि वो एक विश्व करनिया है क्योंकि आपकी भी तो एक बहुत गलत आदत है आपको जब तक पूरे साक्षे नहीं मिल जाते आप किसी की बात पर विश्वास ही नहीं करते और खास तोर पर तो हमारी बात पर अबने एक बार आपकी बात पर विश्वास किया था आपके पास आये थे और आपने हमें धक्का मार कर खुद से दूर कर दिया था अमसच कहें हमें आप वर्टों को समझने में बहुत तिक्क्त होती अब खुद ही देखे जैसा आपने कहा कि अपनी बात साबित करने के लिए अपने जहर पी लिया अपनी जान के साथ खिलवाड कर रही थी आप अब जब आप ऐसे आरकत के करेंगी तो हिंदुस्तान के बाशाओ को क्या दो जहां के बाशाओ को भी आप औरतों के समझने में बहुत दिक्कत आती होगी ना हो चलो माजी हम चाहते हैं कि आप सब हमारी एक बात बहुत गौर से सुने होज़से अपने जहन में बठा दे अपसे हम आपके शेंशा नहीं है और नहीं आप हमारी से पाई हैं हम बस एक आम आत्मी हैं और आप सब हमारे आम से लग इसलिए भूल कर भी कोई हमें शेंशा नहीं कहेगा और नहीं इने बेगम साहिबा चाहे तो आप हमें सेठ या से ठानी कह सकते हैं समझे जी शेंशा का है शेंशा में तो यहाँ कोई शैंशा नहीं दिखाई ते रहे, क्या आपको यहाँ कोई शैंशा दिखाई दे रहे हैं नहीं सेटजी बहुत खुब अब सब लोगा अराम फर्माइए हम थोड़ी तेर में निकलेंगे सेवक तो ठाने सेटजी बोड़ेंगे मैं थाने काई बोलूँ ज़ तुमारी घरवाड़ी मैं थारा घरवाड़ा क्यो हो यो जोधा बेगम इस तरियां चौक क्यों कई के समझे कि मैं थारी बोलनी न बोल सकूँ हाँ हाँ ठीक ठाक बोल लेते रख क्यों जूट बोल रही है जोधा बेगम अच्छी घासी तो बोल लियूँ आ सिठाणी आ तने यात्रा कराऊं आजा क्या खबर लाए हो गुलफाम माशाल्ला क्या बात है शरीफ उतिन सार्ड कैद ठाने में हुकम बज़ रहे क्या बार की हवा नहीं मिलती हैं आपको तो बार की ख़वरे मिल रही हैं कि भी यह क्या कर रहे हो आदम आप तो पसोगे हमारी ले भी मुश्किले बढ़ादो के चले जाओ यहां से हम तो तारीफ कर रहे थे पर लगता है कि जनाब को बुरा लग रहा है जानकर अच्छा लगा शरीफ अदिन कि तुम्हें इस कैद खाने में मजा आ रहा है परना इतनी लंबी सजा तुम कैसे काटा की तुम्हारी एक खौइश अधूरी रह जाएगी आदम क्योंकि हम बहुत जल्द यहां से बाहर निकलने वाले हैं